नमश्कार F&O की पाथ शाला में आप सभी का स्वागत हैं मैं हूं मांसी दवे और मेरे साथ जुड़े हैं Zee Business के मैनेजिंग एडिटर अनिल सिंगवी जी हमने रोलोवर को ही रोलोवर कर दिया इस एपेसोड में पिछली बार हम यहीं बात करते हैं आपने बोला था किसी को आगे हम ले जाएंगे और इसमें सवाल भी बहुत सारे आगे हैं आने भी चाहिए हैं मतलब पूरे वाइदा कारोबार की सिरीज की सबसे बड़ी अगर कोई एक गटना है जिस पर नजर होती है तो वो एकस्पाइरी और रोलोवर क्योंकि सिरीज की सबसे ज़्यादा रोलोवर होता है और उससे बड़ी कोई चीज है नहीं तो जाहिर सी बात है कि फिर इसको तो अच्छे से समझ ही लेना चाहिए तो फिर मैं तो सोचने लगी हूँ अब देखिए फर्स कीजिए मैं मेटल स्टॉक में ने खरीद है और मुझे कोई भी मेट किसी भी श्टॉक की चाल उसके सेक्टर की चाल के फिशूब से चलती आम तो पर एक सेक्टर के सारे स्टॉक ऊपर जाएंगे आ नीचे जाएंगे लिंक कभी-कभी क्या होता कोई एक स्टोक ऐसा हुआ जो अलगी चलता है क्यों क्यों क्या जाँ तो ऊसमें कोई अच्छी और बुरी खाबर की उम्मिद हो पूरा सेक्टर बढळागी वու शेर नी बढळाथा उसका मैं शेर को लेकर कोई दिक्कत है या पूरा सेक्टर ढिला है लेकिन किसी स्टॉक में कोई सम्झो बोरस आने की ख़बर है या लोगों लगता है कुछ बढ़े रिजल टाएंगे उसमें खरीदारी भी हो सकते तो रोल ओर करने के लिए आपकी फर्स प्रायोरिटी तो आपका शेर ही होना चाहिए कि मैं जिस शेर में ट्रेड कर रही हूँ उसमें मेरी जो पोजिशन है तेजी अमंदी की क्या वो अगले महिने के लिए भी ठीक है क्या पहली चीज वो तो अगर आप सेक्टर का रोल ओर बहुत ना भी देखे तो चलेगा खाली एक जनरल ओलेज के लिए ठीक है कि सेक्टर पर आउट लुक क्या है अगर सेक्टर को लेकर लोग बहुत समझे आपने तेजी की पोजिशन बनाई टाटा स्टिल और मैटल सेक्टर को लेकर मार्केट पोजिटिव नहीं है फिर भी आप अगली सेरीज में तेजी की प खले मुझे तो पोजिशन रखनी है तो रख लीजिए सेम इंडेक्स फुचर जब आप रोल ओर करते है या फिर बैंक निफ्टी के तो आपको व्यू पूरे सेक्टर पर लेडा है वहां पर है कि बैंक निफ्टी रोल ओर करो का तो बैंक इंडेक्स का भी होता है अन्चा futures का होता है. और futures में क्या है, दो तरे के futures है? Index futures, stock futures. तो दोनों तरे के futures का roll hour होता है. Nifty हो, bank 50 हो, कोई भी हो. हर तरे की future का roll hour होता है. Option का roll hour نہیں होता है, future का roll hour होता है. तो ठीक उसी तरह से जब इसी लिए जब आप इंडेक्स की बात करें ये सेक्टर की बात करें ना तो सेक्टर की बात करना होता है तो आपको इंडेक्स वाला देखना होता है जैसे आपको बैंक निफ्टी का रोल ओर करना है तो आपको देखना है कि बैंकिंग सेक्टर को लि सेक्टर भी वैसे ही कर रहा है कि उसके विपरीद कर रहा है तो थोड़ा सा वो इतना समझ की कर लें अधर्वाइस स्टॉक्स के और इंडेक्स के रोल ओर में हलका सा यह फरक है इंडेक्स के रोल ओर में आपको ओर ओर पोजिशन ज्यादा देखनी है बाजार का व्यूद बना के करोगे बाजार उपर जाने वाला यह नीची जाने वाला है चले तो आप इंडेक्स का भी रोल ओर कर सकते हैं डियान में रखें रोल ओर कंब यह रोल ओर बढ़ा इसका मतलब क्या है यह अच्छा सवाल पुछा है आप तो पर आपशिशन को अगली सीजी में क्यों ले जाते हैं या कब ले जाते हैं जब आपको अगली सिरीज में कुछ उम्मीद हो कि मेरी पॉजिशन के मुताबिक स्टॉक चलेगा या गिरेगा या मेरी पॉजिशन के मुताबिक स्टॉक इंडेक्स बढ़ेगा या गिरेगा तो ही तो आप पॉजिशन रखेंगे ज़ी तो क्यों करेंगे पर्फॉर्मेंस होगा उसमें, तो रोलोवर ज्यादा कब होते हैं, जब लोगों का इंट्रेस्ट बाजार में या उस स्टॉक में ज्यादा होता है, तो रोलोवर ज्यादा दिखेंगे, जब लोगों का इंट्रेस्ट कम है, ट्रेड ही नहीं करना है, कम करना है, तो रोलोवर जाल होंगे. तो आमतोर पर जिब roll-over जदा होटे हैं, तों करते हैं, लोगों का interest participation, action बहुत है बाजायर. ऌसलिants roll-over हो रहे हैं. और जब कम होता है, जब करते हैं, सुख ख करते हैं, लोग तों टहंडे हैं बाजार कुछ हो नहीं रहा आम तोर पर आम तोर पर तेजी के माहुल में रोलोवर ज्यादा होते हैं क्यों कि देखिए जो बड़े इन्वेस्टर्स हैं एफाइज हुए हैं फंड हुए हैं उनको तो रोलोवर करना तो करेंगी उनके लिए तो डे टू दे में कोई फरक नहीं परतार वो अजिए तो ऐसी सिच्विशन में आम तोर पर जो रोलोवर होते हैं वह तेजी की तरफ के ज़्यादा है यह बड़ागा इंटरेसिंग है तो रोलोवर ज्यादा होरे हैं सिंपल आप चीज समय लिए उसका मतलब ए कि बाजार में लोगों का इंट्रे weetश ज्यादा है तो बाजार में किस्व इन्टे stripe में वगों का इंट्रे ego обटे बेह जखा आगे चलकर एक नई कॉनसट ले के फिर आएंगे आप बले रहें हमारे साथ नमस्कार का झाल झाल